नमस्कार साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel Kundalwal study में। हमने अब तक एक टॉपिक पढ़ लिया है जिसका नाम है राजस्थान की स्थिति और विस्तार। यदि आपने वो नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। आज अपन नया टॉपिक देख रहे हैं जिसका नाम है राजस्थान में संभागीय व्यवस्था। इस टॉपिक के अंदर अपन देखेंगे कि राजस्थान में कितने संभाग हैं, किन किन संभाग की क्या क्या विशेषता है, किन किन जिलों से मिलकर बने हुए हैं और इन उनसे रिलेटेड महत्वपूर्ण फैक्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का महत्वपूर्ण टॉपिक। सबसे पहले देखते हैं कि राजस्थान में ज़िले कितने हैं। तो राजस्थान में ज़िले हैं तैंतीस ज़िले और इनको बांटा कितने संभागों में गया है, तो इनको बांटा गया है सात संभागों में। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी इनकी हिस्ट्री की कि सबसे पहले कब से स्टार्ट हुए थे संभाग बनना। तो सबसे पहले स्टार्ट हुए थे जो संभागीय व्यवस्था है ये स्टार्ट हुई थी कितनी तारीख को, ये हुई थी तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को। ये डेट आपको पहले से पता होगी क्योंकि इस दिन क्या हुआ था, इस दिन राजस्थान एकीकरण का फोर्थ स्टेप था, यानी ये क्या था, राजस्थान संघ। ये आपको पहले से पता होगा। और इस समय जो मुख्यमंत्री थे वो कौन थे, हीरालाल शास्त्री। यानी आप बोल सकते हो कि जो संभागीय व्यवस्था है ये स्टार्ट की थी हीरालाल शास्त्री ने। उस समय कितने संभाग थे, तो उस समय संभाग थे पांच संभाग। वो कौन कौन से थे, तो वो थे, पहला था जयपुर, दूसरा था जोधपुर, कोटा, उदयपुर और पांचवा कौन सा बन गया, तो पांचवा था बीकानेर। यानी तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को अपने कितने संभाग बनाए गए थे, केवल पांच। इसके बाद में, और इस समय आपसे पूछ भी सकता है कि इस समय जिले कितने थे, तो इस समय टोटल जिले थे पच्चीस। यह भी आपसे कभी-कभी पूछ सकता है, ठीक है। इसके बाद में बढ़ते हैं, अब बात आई उन्नीस सौ बासठ की। उन्नीस सौ बासठ में भी कब, अप्रैल उन्नीस सौ बासठ में। अप्रैल उन्नीस सौ बासठ में क्या हुआ कि उस समय जो सीएम थे मोहनलाल सुखाड़िया। इन्होंने जो संभागीय व्यवस्था है इसको क्या कर दिया, इसको बंद कर दिया था। ये डेट आपको ध्यान रखनी है। और बंद करने वाले कौन थे? सीएम मोहनलाल सुखाड़िया। अब वापस व्यवस्था किसने स्टार्ट की? तो जो वापस व्यवस्था स्टार्ट हुई थी ये हुई थी 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी को। यानी जो संभागीय व्यवस्था वापस से स्टार्ट हुई ये हुई 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी को। और स्टार्ट किसने की? ये की थी उस समय जो सीएम थे हरिदेव जोशी जी ने। और उस समय ही एक नया संभाग भी बना। और नया संभाग कौन सा था, यानी छठा संभाग कौन सा था? ये था अजमेर। अपन ने अब तक क्या पढ़ लिया कि जो संभागीय व्यवस्था है ये स्टार्ट की थी 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान एकीकरण के चौथे स्टेप में हीरालाल शास्त्री ने। उस समय कितने संभाग बनाए गए थे? पांच संभाग, जयपुर, जोधपुर, कोटा, उदयपुर और बीकानेर। उस समय जिले थे 25। फिर बात करते हैं अप्रैल उन्नीस सौ बासठ, ये थी 24 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ। इस समय जो मुख्यमंत्री थे सीएम मोहनलाल सुखाड़िया, इन्होंने संभागीय व्यवस्था को बंद कर दिया था। इसके बाद में वापस से स्टार्ट हुई 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी को। और किसके द्वारा स्टार्ट की गई? सीएम हरिदेव जोशी द्वारा। और उन्होंने इस समय एक नया संभाग बनाया जिसका नाम था अजमेर संभाग। फिर बात करें कि सातवां संभाग किसने बनाया, तो सातवां संभाग बनाया, सातवां संभाग ये कब बना? ये बना 4 जून 2005 को। कौन सा बना? तो ये बना भरतपुर संभाग। और ये बनाया किसने? तो उस समय जो सीएम थे, सीएम थी ये थी वसुंधरा राजे। यानी अभी अपने से पूछे कि कितने संभाग हैं, तो अभी संभाग हो जाएंगे टोटल 7। ये थी संभागों की हिस्ट्री कि किसने क्या बनाया और अभी कितने संभाग हैं। तो स्टार्ट करें तो सबसे पहला अपना जो संभाग है वो है जोधपुर संभाग। ये देखेंगे अपन मैप से।
तो ये है अपना जोधपुर संभाग। एक नंबर जो संभाग है वो है जोधपुर संभाग। तो इसमें देखते हैं किन किन जिलों से मिलकर बना है। तो ये मिलकर बना है जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, जालोर, सिरोही और पाली। कितने जिले हो गए? ये जिले हो गए एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, यानी इसमें टोटल जिले आएंगे छः जिले। अब वो छः जिले कौन-कौन से हैं तो उनका अभी साथ के साथ नाम लिख लेते हैं। ये आ गए जैसलमेर, जोधपुर तो आना है ही है, फिर आएगा बाड़मेर, जालोर, सिरोही और पाली। अब बात करें इस संभाग में जो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है, तो ये दिख रहा है आपको सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला जिला हो गया जैसलमेर, यानी क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे ज़्यादा वाला जिला हो गया जैसलमेर। साथ ही साथ देखेंगे सबसे कम क्षेत्रफल वाला, तो सबसे कम वाला आपको दिख रहा है कौन सा है, ये है सिरोही, दिख रहा है ना, सबसे कम क्षेत्रफल है, तो यहाँ पे आ जाएगा सिरोही। अब बात करें कि ये जो जोधपुर संभाग है इसमें सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ पे है, तो सर्वाधिक जनसंख्या जो सबसे ज़्यादा डेवलप होगा या सबसे पहले होगा तो इसमें आएगा जोधपुर। तो सर्वाधिक जनसंख्या, सर्वाधिक जनसंख्या वाला हो गया जोधपुर। अब सबसे कम जनसंख्या वाला भी देख लेते हैं, तो सबसे कम जनसंख्या है ये कौन सी है, ये दिख रहा है आपको जैसलमेर, जो कि पूरा मरुस्थल है। अगला फैक्ट देखते हैं कि जनघनत्व है, तो जोधपुर संभाग में सबसे ज़्यादा जनघनत्व कहाँ होगा, जहाँ पे क्षेत्रफल कम होगा। तो क्षेत्रफल कहाँ का कम है, क्षेत्रफल है सिरोही का, तो सर्वाधिक जनघनत्व है ये हो जाएगा सिरोही जिले का। और सबसे कम जनघनत्व है वही बात आ गई जहाँ पे सबसे ज़्यादा मरुस्थल है, तो सबसे कम जनघनत्व हो जाएगा ये हो जाएगा जैसलमेर का। हमने अभी तक इसके बारे में चार फैक्ट देखे। पहला, जोधपुर संभाग छह जिलों से मिलकर बना है, जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, जालौर, सिरोही और पाली। एक देखा फैक्ट क्षेत्रफल का सबसे ज़्यादा जैसलमेर का, सबसे कम सिरोही का। फिर देखा जनघनत्व सबसे ज़्यादा सिरोही का, सबसे कम जनघनत्व जैसलमेर का। जनसंख्या देखी सबसे ज़्यादा जोधपुर की और सबसे कम जैसलमेर की। ठीक है, इसके बाद में देखते हैं इसके बारे में और फैक्ट। इसके जोधपुर संभाग के बारे में बात करें तो इस जो ये संभाग है इसका क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा है, यानी ये लिख लेंगे अपन सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला संभाग। यानी राजस्थान में जो सात संभाग हैं उनमें सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल जोधपुर संभाग का है। इसके बाद में देखें सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला, जनसंख्या वृद्धि दर वाला संभाग भी यही है। फिर देखते हैं, फिर देखें कि जो सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो भी कौन से बना रहे हैं, वो भी जोधपुर संभाग यानी जैसलमेर, बाड़मेर। तो जैसलमेर की सबसे ज़्यादा लगती है आपको पता है, तो सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाला, अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाला संभाग। फिर है इसके बारे में घनत्व, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला संभाग। और देखें ये मरुस्थल में है यानी सर्वाधिक शुष्क भूमि वाला, सर्वाधिक शुष्क भूमि वाला जो संभाग है वो भी कौन सा है, वो भी है जोधपुर संभाग। और एक फैक्ट और देख लें कि जो सर्वाधिक मारवाड़ी भाषा है वो कहाँ पे बोली जाती है, जोधपुर में। और बात करें सर्वाधिक पशुधन की तो उस समय भी अपना आंसर हो जाएगा जोधपुर संभाग। अपना जो जोधपुर संभाग है वो कंप्लीट होता है। इसमें अपन ने क्या क्या देखा एक बार क्विक रिवीजन मान लेते हैं। जोधपुर संभाग छः जिले जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, जालौर, सिरोही और पाली। फिर क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा जैसलमेर का, सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला सिरोही, फिर इसी से रिलेटेड जनघनत्व सिरोही और जनघनत्व सबसे कम जैसलमेर, यानी क्षेत्रफल का उल्टा यहाँ पे कर देंगे। इसके बाद में देखें सबसे ज़्यादा जनसंख्या जोधपुर जिले की और सबसे कम जैसलमेर की। फिर देखा अपन ने कि जो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि है दर, वो संभाग कौन सा है, वो है जोधपुर। सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाला भी कौन सा है, तो वो भी है जोधपुर संभाग। सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला संभाग, फिर है न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला संभाग और सर्वाधिक शुष्क भूमि वाला संभाग। तो अब सेकंड संभाग देखते हैं अपन, वो कौन सा संभाग है, वो है बीकानेर संभाग। सेकंड देख लेते हैं, बीकानेर संभाग। इसमें भी सबसे पहले कितने जिले आते हैं देखते हैं मैप से, श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर और चूरू, यानी टोटल जिले चार जिले। चार जिले कौन कौन से हैं, ये है गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर और चूरू। ठीक है, चार जिले। अब सबसे पहले उधर क्या देखा था, सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला जिला, तो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा हो जाएगा, देखो मैप से सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल किसका दिख रहा है, यह है बीकानेर का। तो सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा हो जाएगा, बीकानेर। और सबसे कम क्षेत्रफल, सबसे कम कौन सा दिख रहा है, यह है हनुमानगढ़। तो सबसे कम क्षेत्रफल हो जाएगा हनुमानगढ़ का। आगे देखें, फिर देखा था अपन ने सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जिला, तो जो बीकानेर संभाग है इसका सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है वो देख लिया। सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जिला, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, सर्वाधिक जनसंख्या ये कौन सा है, तो ये है खुद बीकानेर, यानी बीकानेर संभाग में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है बीकानेर की। सबसे कम, तो सबसे कम है हनुमानगढ़, ये वाला, तो सबसे कम जनसंख्या ये कौन सा है, हनुमानगढ़। अब देखें सर्वाधिक जनघनत्व, सर्वाधिक जन घनत्व ये किसका है, तो ये है हनुमानगढ़ का। और सबसे कम देखें तो सबसे कम जनघनत्व हो जाएगा बीकानेर का। अपन ने जोधपुर में भी देखा था कि जिसकी जो क्षेत्रफल ज़्यादा है वहाँ पे जनघनत्व सबसे कम है और क्षेत्रफल न्यूनतम है उसका जनघनत्व ज़्यादा है। तो यहाँ पे भी देखो क्षेत्रफल ज़्यादा है बीकानेर का तो इसका सबसे कम जनघनत्व हो जाएगा, और क्षेत्रफल कम है हनुमानगढ़ का तो सर्वाधिक जनघनत्व हो जाएगा हनुमानगढ़ का। इसके बाद में चलें इस जो बीकानेर संभाग है इसकी विशेषताओं के ऊपर। तो विशेषताएं देखें तो ये जो क्षेत्र है इसमें सबसे ज़्यादा सिंचाई किससे होती है, तो वो होती है सर्वाधिक नहरों द्वारा सिंचित संभाग। यानी अपने से पूछ ले डायरेक्ट कि सर्वाधिक नहरों द्वारा सिंचित होने वाला संभाग कौन सा है, तो उस समय अपना आंसर हो जाएगा बीकानेर संभाग। फिर देखें यहाँ पे सर्वाधिक जो सिंचाई हो रही है वो हो रही है नहरों द्वारा, यानी यहाँ पे जो नदियाँ हैं वो सबसे कम है, नदियाँ सबसे कम। और सबसे लास्ट जो पॉइंट है वो आ जाता है जोधपुर के बाद में सेकंड वाला क्षेत्रफल, यानी दूसरा सबसे बड़ा संभाग वो कौन सा है, बीकानेर संभाग। तो अपना जो बीकानेर है ये भी कंप्लीट होता है। हमने पर जोधपुर और बीकानेर दोनों देख लिए हैं। बीकानेर का क्विक रिवीजन मारते हैं साथ ही साथ। बीकानेर चार जिले, बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू। फिर देखा क्षेत्रफल बीकानेर का सबसे ज़्यादा और इसी का जो जनघनत्व है वो सबसे कम। क्षेत्रफल देखें सबसे कम हनुमानगढ़ का, और हनुमानगढ़ का जो जनघनत्व है वो है सबसे ज़्यादा। सर्वाधिक जनसंख्या देखते हैं बीकानेर की, और जो सबसे कम है वो है हनुमानगढ़ की। यहाँ पे बीकानेर संभाग में देखें जो दो ही फैक्ट आ रहे हैं कम ज़्यादा वाले में, बीकानेर हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ बीकानेर, गंगानगर और चूरू का कहीं नाम नहीं आ रहा है, ये ध्यान रखना है। और इसी में देखें कि राजस्थान में नदी विहीन यदि अपने को जिले पूछ ले तो वो कितने हैं, वो हैं दो, और वो कौन-कौन से हैं, तो वो हैं पहला है बीकानेर और दूसरा है चूरू। यानी जो राजस्थान में तैंतीस ज़िले हैं उनमें से दो ही ज़िले हैं जिनमें से कोई सी भी नदी नहीं बहती है। तो पहला है बीकानेर और वो है दूसरा है चूरू।
अगला संभाग है अपना, कौन सा संभाग है? अगला संभाग है जिसको बोला जाता है राजस्थान का हृदय, यानी अजमेर संभाग। लिख लेते हैं, तीसरा संभाग है अजमेर संभाग। सबसे पहले वही कितने जिलों से मिलकर बना है? एक, दो, तीन और चार, यानी इसमें कुल कितने जिले सम्मिलित हैं? वही चार। अब उन जिलों के नाम भी साथ के साथ लिख लेते हैं। जिले आ गए नागौर, अजमेर, भीलवाड़ा और टोंक। ये चार जिले अजमेर संभाग में आएंगे। अब सबसे पहले वो ही सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल, तो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल देखो किसका दिख रहा है, सबसे ज़्यादा दिख रहा है नागौर का। और सबसे कम किसका दिख रहा है इनमें से? तो सबसे कम है टोंक। तो लिख लेते हैं सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल हो गया नागौर और सबसे कम जो क्षेत्रफल है वो हो जाएगा टोंक का। अब सेकंड जो फैक्ट है वो देख लेते हैं, सर्वाधिक जनसंख्या। तो सर्वाधिक जनसंख्या किस जिले की है अजमेर संभाग में? तो सर्वाधिक जनसंख्या है यहाँ पे वही नागौर की, जहाँ पे सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वहाँ पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या। और सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा आ जाएगा अजमेर संभाग में? तो सबसे कम जनसंख्या वाला जिला है यहाँ पे टोंक, नवाबों का शहर टोंक। अब देख लेते हैं साथ के साथ जो तीसरा फैक्ट है अपना वो है सर्वाधिक जन घनत्व वाला जिला, वो कौन सा है? तो सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला है अजमेर। फिर बात करें सबसे कम जनघनत्व वाला जिला, तो वो कौन सा है? वो है अपना नागौर। तीन फैक्ट देखे हैं हमने, ये तीन फैक्ट हम अपन जो सातों के सातों संभाग हैं उनमें याद करेंगे। वो है क्षेत्रफल, फिर जनसंख्या और फिर जनघनत्व। तो क्षेत्रफल किसका है? तो क्षेत्रफल है सबसे ज़्यादा नागौर का, सबसे कम टोंक का। फिर बात करें जनसंख्या की, तो जनसंख्या है सबसे ज़्यादा नागौर में और सबसे कम है टोंक में। फिर बात करें जनघनत्व की, तो जनघनत्व है अजमेर में और सबसे कम है नागौर में।
अब देखते हैं अजमेर संभाग से रिलेटेड कुछ फैक्ट। तो इसकी बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से थर्ड पोजीशन पर है। अपन देख ही रहे हैं, अपन पोजीशन के हिसाब से ही देख रहे हैं संभाग। फिर देख लेते हैं इसको क्या बोला जाता है। इस संभाग को बोला जाता है राजस्थान का हृदय। ये क्या है? ये है अजमेर। फिर टोंक का मैंने बता ही दिया, नवाबों की नगरी। इसमें जो भीलवाड़ा है इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं अपन वस्त्र नगरी। यानी अपने से पूछे राजस्थान की वस्त्र नगरी कौन सी है, तो उस समय अपना आंसर हो जाएगा भीलवाड़ा। और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो फैक्ट है वो है कि जो अजमेर संभाग है ये सबसे बीच वाला संभाग है, यानी इसकी जो सीमा है वो और जो छः बच गए उनसे टच करेगी, यानी अन्य छः संभागों से सीमा बनाने वाला एकमात्र संभाग वो कौन सा हो जाएगा? अजमेर संभाग। आगे बढ़ते हैं, फोर्थ नंबर का संभाग। फोर्थ नंबर का संभाग है अपना उदयपुर संभाग। अब उदयपुर में देखते हैं वो ही कितने जिलों से मिलकर बना है, देख लेते हैं। एक राजसमंद, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़। कितने जिले हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः जिले। छः जिले हो चुके हैं। अब छः जिलों के साथ में नाम भी लिख लेते हैं। राजसमंद, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, फिर बच गया डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़। ये हो गए अपने छह जिले। अब सबसे पहले वही सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला जिला, तो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल किसका दिख रहा है? तो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल है यहाँ पे उदयपुर का। सबसे कम, तो सबसे कम है यहाँ पे डूंगरपुर का। अब देखते हैं इस संभाग का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या किसकी है? सबसे ज़्यादा जनसंख्या हो जाएगी उदयपुर की, जो सबसे ज़्यादा डेवलप है, यानी सबसे ज़्यादा विकास है, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वहीं पे निवास करेगी। इसका जो जनसंख्या में सबसे कम वाला जिला, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जिला जो सबसे लास्ट में बना है वो है प्रतापगढ़। ठीक है, अब तीसरा जो अपना फैक्ट देख ले देख रहे हैं अपन, यानी सर्वाधिक जनघनत्व। तो जनघनत्व कहाँ पे है सर्वाधिक? तो ये है बांसवाड़ा में, बांसवाड़ा। और सबसे कम जनघनत्व देख लेते हैं, ये कहाँ है? ये है अपना प्रतापगढ़ में, तो सबसे लास्ट में बना है प्रतापगढ़। ठीक है, अब देख लेते हैं, ये हो गया अपना ज्योग्राफी के हिसाब से। अब देख लेते हैं इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट। तो यहाँ पे देखें तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जो संभाग है वाला संभाग ये कौन सा हो जाएगा? तो ये है उदयपुर। डायरेक्ट सवाल पूछ सकता है कि सर्वाधिक लिंगानुपात वाला संभाग कौन सा है। फिर देख लेते हैं सर्वाधिक इस संभाग में क्या है, सर्वाधिक नदियों के उद्गम स्थल। फिर देख लेते हैं कि यहाँ पे सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति यानी जो टीएसपी एरिया में आता है ये, और यानी सर्वाधिक लिख लेते हैं सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति यानी एसटी। तो आपसे पूछे कि सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला संभाग कौन सा है, तो उस समय अपना आंसर हो जाएगा उदयपुर संभाग। क्विक रिवीजन मारते हैं। उदयपुर छह जिले, राजसमंद, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़। सर्वाधिक क्षेत्रफल उदयपुर का, सबसे कम डूंगरपुर का। सर्वाधिक जनसंख्या उदयपुर की और सबसे कम प्रतापगढ़ की। इसके बाद में बात करें सर्वाधिक जनघनत्व बांसवाड़ा का और सर्वाधिक जो सबसे कम जनघनत्व है वो है प्रतापगढ़ का। इससे रिलेटेड फैक्ट उदयपुर से, तो ये है सर्वाधिक लिंगानुपात वाला संभाग। और उदयपुर की बात करें सर्वाधिक नदियों के उद्गम स्थल, और बात करें कि सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला संभाग। पांचवा संभाग देख लेते हैं। पांचवा संभाग कौन सा है अपना? तो पांचवा संभाग है अपना जयपुर संभाग, राजधानी वाला क्षेत्र। ये लिख लेते हैं पांचवा संभाग जयपुर। तो सबसे पहले वो ही कितने जिलों से मिलकर बना है, तो आप देख रहे हैं एक, दो, तीन, चार और पाँच, ये हो गए पाँच जिले। अब पांच जिले कौन कौन से हैं लिख लेते हैं। झुंझुनू, सीकर, अलवर, जयपुर और दौसा। यानी जो जयपुर है वो पांच जिलों से मिलकर बना हुआ है। अब देखते हैं वही सर्वाधिक क्षेत्रफल। सर्वाधिक क्षेत्रफल तो जयपुर संभाग में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल किसका दिख रहा है आपको? देखिए आप एक बार मैप से, तो सबसे ज़्यादा दिख रहा है अपने को जयपुर का। तो सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला है जयपुर। सबसे कम वाला, तो सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला हो जाएगा कौन सा है? देखो मैप से, ये है दौसा। तो सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला है दौसा। इसके बाद में अपन क्या देख रहे हैं? इसके बाद में अपन ने देखा था जनसंख्या वाला, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जिला, तो जयपुर संभाग में सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ की होगी? तो आपको सबको पता है, ये भी होगी जयपुर की। सबसे कम जनसंख्या की बात करें तो सबसे कम जनसंख्या कहाँ पे होगी? जो सबसे छोटा है, तो ये हो जाएगा दौसा। अपना तीसरा फैक्ट जनघनत्व है, तो सबसे ज़्यादा जनघनत्व है वो हो जाएगा जयपुर का। यानी यहाँ पे ध्यान देने योग्य है, क्षेत्रफल पूछे, जनसंख्या वृद्धि पूछे या जनसंख्या पूछे या फिर जनघनत्व है। क्षेत्रफल, जनसंख्या, जनघनत्व, इन तीनों में आंसर अपना होगा जयपुर। जयपुर संभाग में इन तीनों का आंसर हो जाएगा जयपुर। अब बात करें न्यूनतम जनघनत्व की, तो न्यूनतम जनघनत्व है यहाँ पे सीकर का। यहाँ पे देख सकते हैं, फिर दो में यहाँ पे दौसा आएगा, सबसे कम क्षेत्रफल और सबसे कम जनसंख्या, इस समय दौसा। और एक याद रखना है कि सबसे कम जो जनघनत्व है वो है सीकर का। इसके बाद में बात करें इससे रिलेटेड फैक्ट की, तो जयपुर संभाग का सबसे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो क्या है कि जो ये संभाग है इसकी जो साक्षरता है वो कितनी है? सबसे ज़्यादा साक्षरता, सर्वाधिक साक्षरता वाला संभाग। और साक्षरता भी पूछ सकते हैं, पूछेगा तो नहीं लेकिन आप एक बार लिख लें, ये है बहत्तर पॉइंट निन्यानवे प्रतिशत, जो कि सारे संभागों में सबसे ज़्यादा है। इसके बाद में पूछें कि इससे रिलेटेड और क्या-क्या फैक्ट हो सकते हैं, तो दो फैक्ट और हैं, तो वो कौन-कौन से हैं? पहला कि सर्वाधिक जनसंख्या वाला संभाग, जनसंख्या पूछ ले या फिर जनसंख्या घनत्व, ये दोनों किस संभाग में है? ये है जयपुर में। इस तो देख लेते हैं एक बार फिर से क्विक रिवीजन मारते हैं। जयपुर, जयपुर में कितने जिले? पाँच। पाँच कौन कौन से? ऊपर से झुंझुनू, सीकर, अलवर, जयपुर, दौसा। फिर सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल, सबसे ज़्यादा जनसंख्या और सबसे ज़्यादा जनघनत्व, ये तीनों जयपुर के। फिर आता है सबसे कम क्षेत्रफल और सबसे कम जनसंख्या, उस समय अपना आंसर है दौसा। और सबसे कम जनघनत्व पूछे जयपुर संभाग में तो वो हो जाएगा सीकर की। अब देखते हैं इससे रिलेटेड तीन फैक्ट आपको याद रखने हैं, वो कौन कौन से हैं? सर्वाधिक साक्षरता वाला संभाग, और साक्षरता है बहत्तर पॉइंट निन्यानवे। फिर देख लें सर्वाधिक जनसंख्या और सर्वाधिक जनघनत्व वाला संभाग, और उस समय अपना आंसर हो जाएगा जयपुर संभाग। यानी अपने पांच जो संभाग है वो कंप्लीट हो चुके हैं। फिर अगले संभाग की ओर चलते हैं। छठा संभाग है अपना कोटा संभाग। और क्रम देख लेना, जो क्षेत्रफल का क्रम है वो जिस अकॉर्डिंग अपन कर रहे हैं उसी अकॉर्डिंग है। यानी जयपुर का जो क्षेत्रफल के आधार पे जो क्रम आ जाएगा वो आ जाएगा पांचवा। फिर छठे नंबर पे जो क्षेत्रफल के आधार पे जो क्रम है वो आएगा कोटा का। अब कोटा में ज़िले देखते हैं कौन कौन से ज़िले हैं। बूंदी, कोटा, बारां और झालावाड़। यानी कितने ज़िले? चार ज़िले। ज़िले कौन कौन से? बूंदी, कोटा, बारां और झालावाड़। कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़, ये चार ज़िले मिलते हैं कोटा संभाग में। अब वही सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल, क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा किसका है? तो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल है, देखो कौन किसका दिख रहा है, तो ये है बारां का। अब सबसे कम, तो सबसे कम किसका दिख रहा है आपको? तो ये है कोटा का। तो सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा हो जाएगा कोटा संभाग का? वो खुद कोटा है। फिर नेक्स्ट फैक्ट है अपना सबसे ज़्यादा जनसंख्या। सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ पे है कोटा संभाग में? तो ये है खुद कोटा में। शिक्षा नगरी के नाम से विख्यात है, ये भी फैक्ट अपने को याद रखना है। और सबसे कम जनसंख्या अपने से पूछ ले कोटा संभाग में, तो ये है किसकी? इसकी। और इसका नाम क्या है? इसका नाम है बूंदी। फिर तीसरा फैक्ट, सबसे ज़्यादा जनघनत्व। सबसे ज़्यादा जनघनत्व कहाँ हो जाएगा? तो उस समय अपना आंसर वही कोटा। और सबसे कम जनघनत्व वो किसका है? तो वो है बारां का। ठीक है, यहाँ पे कोटा, बूंदी और बारां, ये चार ही आएंगे छह जगहों में। तो सबसे पहले सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल बारां का, सबसे कम कोटा का, सबसे ज़्यादा जनसंख्या और सबसे ज़्यादा जनघनत्व, ये दोनों कोटा के, सबसे कम जनसंख्या बूंदी की और सबसे कम जनघनत्व बारां का। अब <coughs> अब देख लेते हैं इस जो कोटा संभाग है इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट यानी इसकी विशेषताएं। तो देखें, सबसे कम जनसंख्या वाला संभाग कौन सा है? कोटा। फिर देखें विशेषता, सर्वाधिक वर्षा वाला संभाग, क्योंकि आपको पता है सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, किस ज़िले में होती है वर्षा, वो होती है झालावाड़ में। तो ये जो संभाग है वो भी सर्वाधिक वर्षा वाला हो जाएगा। इसका जवाब तो आप झालावाड़ को देखकर दे सकते हैं। फिर देखें सर्वाधिक नदियों वाला, यानी जो सबसे ज़्यादा नदियां हैं वो कहाँ बहती है, वो बहती है कोटा संभाग में। और सबसे कम वो था अपना बीकानेर। आपको याद होगा अभी अपन ने बात की थी कि जो सबसे कम नदियां हैं वो किस संभाग में है, वो है बीकानेर में। सबसे ज़्यादा पूछे कोटा में। इसके बाद में देखें सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, तो इससे रिलेटेड ही एक फैक्ट और हो जाएगा, सर्वाधिक आर्द्रता वाला जो संभाग है वो भी कौन सा हो जाएगा, वो भी हो जाएगा कोटा संभाग। क्विक रिवीजन मान लेते हैं साथ ही साथ। कोटा संभाग चार जिले, कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़। सर्वाधिक क्षेत्रफल बारां, सर्वाधिक और सबसे कम कोटा का। सर्वाधिक जनसंख्या कोटा की, सबसे कम बूंदी की। सर्वाधिक जनघनत्व कोटा का, सबसे कम जनघनत्व बारां का। इसकी विशेषताएं, सबसे कम जनसंख्या वाला, सर्वाधिक वर्षा वाला, फिर है सर्वाधिक नदियों वाला और सर्वाधिक आर्द्रता वाला संभाग। अब अपना जो सातवां संभाग है वो है भरतपुर संभाग। और हमने देखा था कि ये सबसे नवीनतम संभाग है। और ये बनाया कब गया था, अभी अपन ने देखा था, ये बनाया गया था चार जून 2005 को। उस समय सीएम कौन थे? तो उस समय सीएम थी वसुंधरा राजे। ये भी अपने को याद रखना है। अभी अपन ने पहले बात की थी, लेकिन इस जगह भी लिख लेते हैं तो पूरा पूरा कंठस्थ याद हो जाएगा। अब वो ही कितने जिलों से मिलकर बना है? तो देखो, भरतपुर, सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर। यानी कितने जिले हो गए? ये हो गए चार जिले। अब चार जिले लिख लेते हैं, कौन कौन से? सवाई माधोपुर, करौली, भरतपुर और धौलपुर। ठीक है, अब वो ही फैक्ट सबसे पहले देखेंगे अपन, सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला। तो भरतपुर संभाग में सर्वाधिक क्षेत्रफल किसका दिख रहा है आपको? तो ये दिख रहा है करौली का। सबसे कम क्षेत्रफल किसका दिख रहा है? तो सबसे कम क्षेत्रफल दिख रहा है अपने को किसका? देखो यहाँ पे ये है धौलपुर का। साथ के साथ मैप में देखते जाएं, इससे बड़ी जल्दी याद हो जाएंगे। फिर आता है इस संभाग का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला। तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस ज़िले की है? तो संभाग कौन सा पढ़ रहे हैं अपन? पढ़ रहे हैं भरतपुर संभाग, यानी इसका आंसर हो जाएगा भरतपुर। और सबसे कम जनसंख्या के समय अपना आंसर क्या हो जाएगा? तो सबसे कम जनसंख्या है भरतपुर संभाग में, वो है इसकी, धौलपुर की, धौलपुर। तीसरा फैक्ट क्या है अपना? सर्वाधिक जनघनत्व है। सर्वाधिक जन घनत्व है ये कौन से जिले का? तो ये भी भरतपुर का। और सबसे कम जनघनत्व है तो उस समय अपना आंसर हो जाएगा करौली। यहाँ पे देख लिया अपन ने, क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा करौली का, सबसे कम धौलपुर का। फिर जनसंख्या की बात करी, जनसंख्या सबसे ज़्यादा भरतपुर की, सबसे कम धौलपुर की। सबसे ज़्यादा जनघनत्व है भरतपुर का और सबसे कम करौली का। और यहाँ का जो मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट या विशेषता बोल सकते हैं कि इस संभाग का जो लिंगानुपात है वो है सबसे कम। तो यहाँ पे लिख लेंगे सबसे कम लिंगानुपात वाला संभाग वो है भरतपुर संभाग। और क्षेत्रफल में सबसे छोटा, तो लिख लेते हैं सबसे छोटा संभाग, वो भी कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा भरतपुर संभाग। और ये किन किन के साथ सीमा बनाता है? तो ये तीन राज्यों के साथ में सीमा लग बनाता है। वो राज्य कौन कौन से हैं? तो वो राज्य हो जाएंगे हरियाणा, यूपी प्लस एमपी। ठीक है, ये अपना जो संभागों से रिलेटेड है जो मैटर है वो लगभग पूरा होता है। एक बार क्विक रिवीजन मार लेते हैं, क्योंकि अपन ने अभी आधे घंटे में, लगभग आधे घंटे में जो पढ़ा है वो एक बार रिवाइज होना भी बनता है। तो सबसे पहले अपन ने देखा कि जो संभाग है वो कब से स्टार्ट हुए थे, वो हुए थे तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास में। फिर उसके बाद में देखा अपन ने एक बार बंद कर दिया था, वो किया था मोहनलाल सुखाड़िया ने, और फिर स्टार्ट किया था हरिदेव जोशी ने। इसके बाद में देखें कि अपन ने सात संभाग कौन कौन से हैं, उसमें सबसे पहले देखा जोधपुर संभाग, उसमें देखें छः जिले <clears throat> और क्षेत्रफल, जनसंख्या और जनघनत्व से रिलेटेड फैक्ट, और देखा कि जोधपुर संभाग में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला संभाग है और न्यूनतम जनघनत्व वाला। इसके बाद में देखा कि जो जोधपुर है वो सबसे शुष्क भूमि वाला संभाग है। उसके बाद में बात करी है अपन ने बीकानेर संभाग की, उसमें जिले आते हैं गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर और चूरू। उसमें जनसंख्या जनसंख्या, क्षेत्रफल और जनघनत्व के बाद में अपन ने देखा इससे रिलेटेड फैक्ट कि जो बीकानेर संभाग है इसमें जो सिंचाई होती है वो होती है सबसे ज़्यादा नहरों द्वारा। और इसकी बात करें तो इसमें नदियाँ सबसे कम होती है, यानी इसमें जो चार जिलों में से दो जिले हैं बीकानेर और चूरू, उनमें तो नदियाँ एक भी नहीं है, इसलिए नदियों से सबसे कम वाला जो संभाग है। और बात करें दूसरा सबसे बड़ा संभाग है। फिर बात करिए अपन ने तीसरे संभाग की, तीसरे संभाग था अजमेर संभाग, जिसमें भी चार जिले आ रहे हैं, नागौर, अजमेर, भीलवाड़ा और टोंक। इसमें बात करें क्षेत्रफल की दृष्टि से तीसरा संभाग, इसमें देखें कि राजस्थान का हृदय बोला जाता है अजमेर जिले को, वस्त्र नगरी की बात करी वो बोला जाता है भीलवाड़ा को, और नवाबों का नगर बोला जाता है टोंक को। और इसके बारे में एक सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट देखा अपन ने कि ये जो संभाग है वो अन्य सभी जो बच गए छह संभाग उनसे सीमा बनाने वाला एकमात्र संभाग है। फिर चौथा संभाग आता है अपने उदयपुर की। उदयपुर में जो संभाग में जो जिले आते हैं वो छः जिले आ रहे हैं, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़। इसके बाद में बात करी कि ये जो संभाग है, इस संभाग का जो लिंगानुपात है वो सबसे ज़्यादा है। यहाँ पे सर्वाधिक नदियों के उद्गम स्थल भी है। और बात करें कि यहाँ पे जो एसटी है यानी अनुसूचित जनजाति, इसका जो निवास है वो सबसे ज़्यादा उदयपुर में ही है। इसके बाद में बात करिए अपन ने पांचवा संभाग। पांचवा संभाग कौन सा है? पांचवा संभाग है जयपुर, राजधानी वाला क्षेत्र। इसमें जिले आ रहे हैं पांच जिले, झुंझुनू, सीकर, अलवर, जयपुर और दौसा। इसके बाद में बात करी कि ये सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला संभाग है, सर्वाधिक जनसंख्या और सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला संभाग है। छठा संभाग देखा अपन ने कोटा संभाग। कोटा संभाग में देखा कि इसमें भी चार जिले आ रहे हैं, बूंदी, कोटा, बारां और झालावाड़। और देखा कि जो सबसे कम जनसंख्या वाला जो संभाग है वो है कोटा संभाग, सर्वाधिक वर्षा वाला, सर्वाधिक नदियों वाला और सर्वाधिक आर्द्रता वाला संभाग भी है कोटा संभाग। इसके बाद में अपन ने सबसे लास्ट में देखा जो सबसे छोटा संभाग है और सबसे नवीनतम संभाग वो है भरतपुर संभाग। इसमें भी जिले आ रहे हैं चार, सवाई माधोपुर, करौली, भरतपुर और धौलपुर। और इस संभाग को बनाया कब गया था? ये बनाया गया था चार जून 2005 को। बनाया किसने था? वसुंधरा राजे सिंधिया ने। उस समय सीएम वसुंधरा राजे सिंधिया थी। इसके बाद में बात करी कि सबसे कम लिंगानुपात वाला जो संभाग है वो अपना भरतपुर संभाग है और सबसे छोटा संभाग है। इसके बाद में बात करी कि जो भरतपुर संभाग है इसकी जो सीमा है वो तीन राज्यों के साथ लगती है, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आगे देखेंगे एक नए टॉपिक को, वो भी देखेंगे मैप के साथ। तब तक के लिए यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें और अपने से कंपटीशन कर सकें कि उनको कितना याद होता है और वो कंपटीशन में कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल का नाम है, भूल मत जाना, kundalwal study. ठीक है, थैंक यू।